कहा जाता है हम जो बनने की kalpna करते हैं हम वही होते हैं। यह बिल्कुल सत्य कथन है। इसको कई बार परखा जा चुका है। आपको क्या बनना है, कैसा बनना है, यदि इसकी आपने kalpna कर ली तो यह kalpna आपको आपके लक्ष्य तक पहुंचने में मदद करेगी। लेकिन जो भी kalpna आप करते हैं उसका सजीव व स्पष्ट होना आवश्यक है, तभी उसका लाभ लिया जा सकता है। kalpna सजीव व स्पष्ट तभी हो सकती है जब आपने kalpna की जाने वाली वस्तु को या दृश्य को ध्यान से देखा हो। जैसे यदि आप अपनी रोजाना पहनने वाली घड़ी की kalpna करते हो तो यदि आपने उस घड़ी को ध्यान से देखा होगा तो आप उसके डिज़ाइन, आकार, रंग आदि की kalpna आसानी से कर सकते हैं। और यदि आप घड़ी रोज पहनते तो हैं पर ध्यान से उसका कभी विश्लेषण ही नहीं किया तो आप घड़ी के होने की भी kalpna नहीं कर सकेंगे। सजीव व स्पष्ट kalpna शक्ति के लिए क्या करना आवश्यक है, वह कौन-कौन से तरीकों से आप अपनी kalpna शक्ति बढ़ा सकते हैं, आज की वीडियो में हम यही जानेंगे। जय हिंद दोस्तों, मैं दिव्या माहेश्वरी आपका आपके YouTube channel get knowledge spread knowledge में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, सजीव व स्पष्ट kalpna शक्ति के लिए अभ्यास सबसे ज़्यादा आवश्यक है। वैसे तो आप बचपन से ही सुनते आए हैं कि हर एक काम अभ्यास से ही आता है, तो kalpna करना भी अभ्यास से ही आएगा। पर शुरुआत किस तरह करें ये मैं आपको कुछ तरीकों के द्वारा बताती हूँ, जिसमें सबसे पहला तरीका है फाइव प्लस मेथड। इसमें आपको कोई पाँच से ज़्यादा चीज़ों की kalpna करनी है, जैसे पाँच या सात पशुओं या पक्षियों के नाम, पाँच या सात चीज़ें जो आप खाते हैं और वो आपको बेहद पसंद हैं, पाँच या सात दोस्तों के चेहरे जिनसे आप अक्सर मिलते रहते हैं। इस मेथड में आपको आंख खोले हुए ही kalpna करनी है और महसूस करना है कि वो नाम, चेहरा या चीज़ आपके पास में ही है। दूसरा तरीका है वॉच एंड इमेजिन मेथड। इसमें आपको किसी एक वस्तु को कुछ सेकंड जितनी देर आप देख सकते हैं देखकर आंखें बंद कर लेनी है। जैसे ही आप आंखें बंद करेंगे उस वस्तु की एक आकृति आपकी आंखों में उभरेगी। हो सकता है वो आकृति पूरी ना दिखे तो दोबारा आंखें खोलकर फिर से उस आकृति को देखें और फिर से आंखें बंद कर लें, और जब तक वह आकृति दिखे तब तक आंखें बंद रखें। इस प्रकार इस प्रक्रिया को तब तक दोहराएं जब तक आकृति कुछ-कुछ स्पष्ट न दिखे। तीसरा तरीका है टेस्ट मेथड। ये तो kalpna करने का बहुत ही मज़ेदार तरीका है क्योंकि इसमें बिना खाए ही टेस्ट आ जाता है। दोस्तों, इस तरीके में अपनी आंखें बंद करके किन्हीं पांच चीज़ों के स्वाद की kalpna करनी है जो आपकी मनपसंद हो। इन चीज़ों के स्वाद को बदलकर कैसा टेस्ट आएगा ऐसी भी kalpna करें। जैसे यदि आप चॉकलेट के स्वाद की kalpna कर रहे हैं तो आप kalpna करें कि चॉकलेट का स्वाद मीठे की जगह नमकीन हो गया है और उस स्वाद को महसूस करें। नेक्स्ट तरीका है चाइल्डहुड मेथड। इसमें आपको आंखें बंद करके अपने बचपन की कुछ यादों को रंगीन करना है। बचपन के कुछ पल ऐसे होते हैं जो हम भूल नहीं पाते। उन पलों में आपको कुछ देर के लिए खो जाना है और उस kalpna में आपको उन लोगों के चेहरे देखने हैं जिनके साथ आप रह रहे हैं, पर उस वक्त वो कैसे दिखते थे ये देखने की कोशिश करनी है। दोस्तों, पांचवा व आखिरी तरीका है थिंकिंग मेथड। इसमें आपको अपने हाथ में कोई भी वस्तु जैसे मोबाइल, बॉल या फिर कुछ और लेकर आंखें बंद कर लेनी है।
अब महसूस करना है कि वो वस्तु सीधे से उल्टे हाथ में या उल्टे से सीधे हाथ में है, या सोचें कि वो वस्तु आपके सिर पर या कंधों पर रखी है। इस तरह इन पांच तरीकों को अपनाने से आपकी kalpna शक्ति जबरदस्त हो जाएगी। लेकिन आपको ध्यान रखना है, इन सभी तरीकों का अभ्यास एक निश्चित जगह पर एकाग्र होकर करें। किसी कार्य को करते हुए ये अभ्यास न करें, अन्यथा कोई फायदा नहीं होगा। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल और बेल आइकन पर प्रेस जरूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।